आप मेरी चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। आज जो है वो चमत्कारिक हनुमान मंदिर यानी VISA HANUMAN। ये पीछे है वीज़ा वाला है चमत्कारिक हनुमान जी। वीज़ा वाले हनुमान जी है ये आपको पासपोर्ट के साथ पूजा करवाते हैं और आप सबको संकल्प दिलवाते हैं कि आपको वीज़ा मिल जाएगा। और इसकी शुरुआत 2016 से हुई थी, किसी को वीज़ा मिल गया होगा तो उसके बाद ये प्रथा चली आ रही है। और मान्यता है कि बहुत सारे लोगों को यहाँ के दर्शन करने के बाद वीज़ा मिल गया है। ये जो मंदिर है वो Ahmedabad के अंदर रायपुर के रायपुर Khadia के पास Desai ni Pol उसके अंदर है। एक्चुअली वो आपको बहुत अच्छी तरह से पूजा करवाते हैं और आपको वीज़ा मिल जाए वो पुजारी जी प्रार्थना भी करते हैं। ये मंदिर बहुत पुराना है वैसे, और ये जो दिख रहा है वो शिव मंदिर है, उसके बगल में ही है चमत्कारिक हनुमान। उसके अलावा ये भी कहा जाता है कि अगर किसी की कोई मनोकामना है वो भी पूर्ण होती है। और बेसिकली ये सबसे ज़्यादा वीज़ा के लिए ही सब लोग पूजा करते हैं। पूजा करने के बाद आपको इस तरह से एक हनुमान दादा का फ़ोटो देते हैं और ऐसी चौपाई होती है। और ये जो पासपोर्ट है वो हनुमान दादा को दिखाते हैं ताकि आपका वीज़ा जल्द की जल्द मंजूर हो जाए। अभी Ahmedabad में ये मंदिर बहुत ही फेमस हो चुका है वीज़ा वाले हनुमान दादा के नाम से। वो ओल्ड Ahmedabad में है, देसाई की पोड़ यानी गुजराती में बोलते हैं Desai ni Pol. कार्यालय में जाके पर पासपोर्ट 151 रुपीस की पूजा आपको लिखानी पड़ती है और वो पुजारी जी पूजा करवाते हैं आपको। और जहाँ पे श्रद्धा होती है वहाँ पे पुरावा यानी कि साबिती कहते हैं, उसकी कोई ज़रूर नहीं होती है। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।